प्रस्का दोस्तों, न्यूज 24 HR में आपका स्वागत हैं। दोस्तों सपना चोदरी ने दिया बेटे को जन्न। पती वीर साउन ने फेस्बुक लाइव के जरिये किया खुलासा। आईए जानते हैं पूरी जानकारी। दोस्तों आपको बता दे कि हरियाना की मसूर डांसर सपना चोदरी हमेशा ही सुर्ख्यों में बनी रहती है। उनके डांस वीडियो आते ही सोसल मीडिया पर धमाल मचा देते हैं। सपना चोदरी ने फिर से फ्रेंस को एक सर्प्राइज दिया है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबित सपना चोदरी मा बन गई है। उनके घर बेटे ने जरम लिया है। सपना चोदरी के पती और सिंगर वीर साहु ने फेस्बुक पर लाइव आकर इस खबर की फुष्टी की। इस खबर को लेकर सपना चोदरी के फैंस में काफी खुषी है। लेकिन साथ साथ वो चकित भी हैं क्योंकि सपना चोदरी ने कभी इस बात की जानकारी नहीं दी कि उनकी साधी हो गई है। उन्होंने अपनी साधी को अब तक प्रावेटी रखा था। दोस्तो सपना चोदरी को लेकर बताया जा रहा है कि वो उनका वच्चा दोनों पूरी तरह से सवस्थ हैं। हाला कि सपना चोदरी वीर साहू इस बात की जानकारी देते समय काफी नाराज दिखे और ट्रोल्स को जमकर निसाने पर लिया। वीर साहू ने अपने फेस्बुक लाइब में का कि मैं पिता बन चुका हूँ मगर इस बात का दुख हो रहा है कि लोग इस बात पर बेहद असलील और भद्दे कमेंट कर रहे हैं। सब कह रहे हैं कि साधी करली बताया नहीं बिना साधी बच्चा कैसे हो गया। मैं पूछ रहा हूँ कि मैं किसी को ये क्यों बताओं मुझे कुछ नहीं बनना है और मैं आम आदमी बनकर रहना चाता हूँ। दोस्तो सपना चोधरी के पती वीर साहू को लेकर बताया जा रहा है कि वो हिसार में रहने वाले हैं ये भी बाते सामने आ रही है कि वीर साहू और सपना चोधरी की साधी जनवरी में हुई थी सपना और वीर पिछले चार साल से रिलेसंशिप में थे अब दोनों अपनी साधी सुदा जिन्दगी जी रहे हैं वीर साउ एक सिंगर, कंपोजर, राइटर, प्रोडिूशर और एक्टर हैं दोस्तो सपना चोधरी की बात करें तो उन्होंने अपने कैरियर की सुरुवात हरियाना के एक और केश्टरा टीम के साथ की थी उन्होंने कैरियर की सुरुवात रागनी कलाकारों के साथ टीम का हिस्सा बन कर की थी सबना चोधरी शुरुआत में हरियाना और आसपास के राजियों में रागनी प्रोग्राम में रागनी पार्टियों के साथ हिस्सा लेती थी उसके बाद उन्होंने स्टेज डांस करना शुरू किया और फिर्म पीछे मुड़ कर नहीं देखा सबना चोधरी बिग बोस अलेवन का भी हिस्सा रह चुकी है इतना ही नहीं बोलीवुड की कई फिल्मों में भी उन्होंने अपने डांस का जलवा भिखे रहा है तो दोस्तों ये थी आज की ताजा खबर देश दुनिया की ताजा खबरे देखने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब कर ले मिलते हैं अगली वीडियो में साधान रहिए सुरक्सित रहिए और देखते रहिए न्यूज 24 एचार धन्यवाद